हाई एर्ववन मैं आपका दोस्साहिल सुवागत करता हूँ अपने चैनल पर आज आ रही है टेक न्यूस नंबर 57 तो शुरू करते हैं आज की टेक न्यूस उससे पहले मैं पता दू मैंने मौनिंग में एक वीडियो डाली थी अपकमिंग फोन्स ऑफ दिसमबर बहुत फोन्स आ रहे हैं इस पर दिसमबर में तो अब आपने नहीं देखी तो आप वह देख सकते हैं तो शुरू करते हैं आज की टेक न्यूस तो पहली टेक न्यूस की बात की जिए डी एखसो मार्क ने स्कोर्स दिये हैं जो फ्रंट कैम तो उसके लिए नोगा है Google Pixel 4 तो भई ये फोन बहुत बढ़िया डी एक सो मार्क की तरफ से आये हैं तो अगर आप चाहते हैं कि बढ़िया सेलफी फोन हो तो भई ये दोनों बढ़िया हैं मगर काफी महंगे हैं 50,000 प्लस हैं तो आप सोच सकते हैं अगर आप लेना चाहते है सेकंड न्यूस की बात की तो शाओमी की या शाओमी की बहुत न्यूस है मेरे पास शाओमी की कार मैंने कुछ तेर पहले पता था शाओमी ने इंवेस्ट किये थे 400,000,000 यूवान यूवान शायद तो एक कंपनी में उसकी कार जल्दी आने वाली है उस कार का नाम रख होग कह रहे हैं इस कार में आप शाओमी फोन्स बहुत बड़ा रोल होगा जैसे मी नाइन प्रो आया था जिसमें उसमें ने लाँच एवर में कहा था शाओमी के लिए जूनने की इससे आप कार की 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 तरह यूज कर सकते हैं मतलब कार ओपन कर सकते हो कार ट्रैक कर सकते हो कार में देख सकते हो तो भई कह रहे हैं यह साड़े 600 किलोमीटर ड्राइव कर पाएगी पूरे चार्ज होने पाएगी और इसका आउटपूट होगा 430 होर्सपावर तो बड़िया लग रही है बाकी चाइना में ही आएगी इंडिया में तो कोई नमो निशान नहीं लग रहा बड़िया लगता है शाओमी कुछ बड़िया चीज करता है शायद फ्यूचर में कभी न कभी इंडिया में भी यह रुक करें ऐसी चीजों करने का तो हम जैसे लोगों को बहुत बढ़िया रहेगा नेक्स न्यूट की बात की जाए तो नोकिया नोकिया स्मार्ट टीवी पांच दिसंबर को इंडिया में आ रहा है पहली फिलिप का एलाब टीवी होगा नोकिया का स्मार्ट टीवी जो इंडिया में आएगा कह रहे हैं 4K टीवी होगा 55 इंच का एंड्रोइड 9 के साथ आएगा JBL सपोर्ट होगा इसमें डॉल्पी साउंड और डीटीए साउंड भी होगा देखते हैं प्राइस क्या होता है नोकिया के प्राइस आजकल जादा उपर होते हैं बढ़िया प्राइस में है तो बढ़िया होगा नेक्स की बात की तो शाउमी टीवी जी हां शाउमी का 2020 शाउमी मी 4X भी आ रहा है दो दिसम्बर मतब कल से इसकी सेल शुरू होगी नेरबाट कॉस्ट रखिए इसकी 35,000 तो भई 55 इंच का टीवी है इसमें कुछ फिचर्स एड़ की हैं जैसे एमाजन प्राइम वीडियो और नेट्फिक्स अलएडी इंस्टॉल्ड है तो आपको थर्ड पार्टी की तरफ इंस्टॉल नहीं करें पड़ेंगे तो यह काफी बढ़िया चीज है तो अगर आप इंट्रस्टेड है तो आप ले सकते हैं 25,55 इंच के टीवी के लिए नॉट बैट चाइना में नहीं हो चाइना में तो चलो 20,000 का मिल जाता है 55 इंच का शाओमी का टीवी अगर इंडिया के साब से नॉट बैट ऑप्शन नेक्स्ट न्यूस की बात की जाए तो रेड्मी स्पीकर रेड्मी स्पीकर पास हुए हैं 3 3C सर्टिफिकेट में और शायद 10 दिसंबर को ये लांच भी होंगे साथ में कह रहे हैं शाओमी का शाओ आय स्पीकर चार ऑल्सो 3C सर्टिफिकेट पास हुए हैं और इसमें से एक शायद तच स्क्रीन स्पीकर भी हो सकता है तो देखते हैं कब आते हैं भी लांच डेट का पता चलेगा दस तारीकों में पता चली जाएगा जैसे ओरियो डिजाइन इसका आया है जैसे हुआवे में 30 सीरीज में है और साथ में मिडल में चार कैमरे हैं तो जैसे होता था कि कहरें क्वाइन डालते थे गेम्स खेलते हुए चोटे होते या अपने किया हो तो वैसा श Snapdragon 865 3 December से 5 December का Huawei हवाई में हो रहा है launch तो बहुत excited हूँ में बात है कौन सा फोन आएगा सबसे पहले Xiaomi mostly phone लाता है जैसे Mi 10 के chances थे मगर अब कह रहे है Mi 10 February तक आएगा जब Huawei P40 आएगा क्योंकि उसको टकर दने के लिए Xiaomi phone लाएगा तो मेरे साब से 2 मिने तक तो कोई ना कोई फोन आ जाएगा तो मेभी इस बार लेनोवो कुछ कमाल करते हिंट तो दिया है लेनोवो ने देखते हैं जो होगा अगर दिसंबर में आगा तो भई उसकी अन्बॉक्सिंग तो मैं आपको दे ही दूँगा तो नेक्स न्यूस की बात की जो है तो Honor की Honor और Xiaomi का हो रहा है लफड़ा चाइना में जी हां Honor V30 जब लाँच हुआ था तो Honor के प्रेजटेंट जाओ मिंग निंडिरेक्टली शाओमी को टार्गेट किया था कहा था जो CC9 Pro है तोड़ा स्लो है जब आप 108 मेगा पिक्सल से पिचर लेते हो तो वो लोड लेती है तो आज का लोग टेकनोलोजी में चाहते हैं क्लिक करो फोटो आए तो साथ में उनने का कि 108 मेगा पिक्सल के पिचर लेते हो तो इसकी 20 MB की पिचर होती है जो काफी स्टोरेज गेन करेगी तो 128 GB स्टोरेज बहुत कम पढ़ जाएगी अगर आपने 45 तर पिचर भी लेली तो आपकी स्टोरेज खातम तो भई शाओमी को लगा बड़ा बुरा तो शाओमी का जो एक्जेग्यूटिव है वांग तेंग उन्होंने पोस्ट किया कि भई लोग हमारी तरक्की और प्रोग्रेस से काफी जलने लग गए हैं और उन्होंने का है कि जो CC9 प्रो जो प्रीमिम एडिशन अगर आप वो लेते हो तो हम इसमे कह रहे हैं उसका प्राइस कम होगा V30 से तो भई हम लोगों को बहुत फैदा है अगर ऐसी टक्राव दो कंप्री में होती है तो वो आपस में टक्राने के लिए कंजूमर्स को बहुत फैदा देते हैं तो देखते हैं क्या होता है जो भी होगा मैं आपको लेटेस अपडेट आपको आपको यसमें इसेंज में पंच व्लoli modeling वहें में दिस्पले होगा और एकनी ल्फिटमी के क्या है में जो होंगे म deliveringatory चार काम्रीह में रियर में जो होंगेchnीas 2 की तरह मतलब साइट पे होगे वाटिकली और केह रहें 64 मेलापिक्सल का क्मेरा प्लस 20 प्लस 12 प्लस 2 कामरा, फ्रंट कामरा 20 में का पिक्सल का होगा और इसमें स्नाप्रगन 735 हो सकता है जो डूल मोड 5G होगा तो प्राइज इसकी भी नियर्वोर्ट 25,000 हो सकती है कह रहे हैं रेड्मी के 30 की प्राइस आ जाए उसके बाद रियल मी भी सोचेगा क्या प्राइस रखें क्योंकि र प्राइक जरू कीजिए न्यूहाँ चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिए जाहें वंदेम मातरम मिलते हैं कल मॉर्निंग में लाओंगा हेलो शाओमी हेलो स्मार्ट वाच जो एक हजार की दी उसके अन्बॉक्सिंग आज ठोड़ी डिले होगी तो सॉरी फॉर डैट सो से य झाल में दोड़ी और्ना ट्रो हे पोई से के का उसे के लता सैंट आवए में में मॉर्न भाच जहें वहें हैं की झाल में मॉर्मी हाज़ी हैं का अ है, झाल मैं म ज मॉर्ण बवार खnt जा सकत Sukत to्के ड हॉतो Frank Sparak